हेलो गाइस, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बढ़िया होंगे। आज की वीडियो में मैं बात करूंगा क्या Croatia का वीजा बंद हो चुका है, क्या अब अपना वीजा नहीं लगेगा, या जिन लोगों ने अप्लाई कर दिया है क्या उनका वीजा नहीं आएगा या रिफ्यूजल मिलेगी उनको। आज की वीडियो में मैं एक अपडेट लेकर आया हूं आपके लिए Croatia वीजा के रिगार्डिंग, क्योंकि बहुत सारे लोग इसी चक्कर में कंफ्यूज हैं कि उनका वीजा क्यों लेट हो रहा है। आज की वीडियो में सब आपको सच और सच के साथ साथ आपको सब समझा भी दूंगा भी क्यों लेट हो रहा है, वीजा मिलेगा नहीं मिलेगा। जिन लोगों ने अप्लाई कर दिया है वो भी इस वीडियो को लास्ट तक देख लें, जो करने का सोच रहे हैं सबमिशन का वो भी ये वीडियो लास्ट तक जरूर देख लें। और आओ शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। यूट्यूब पर मैं देख रहा हूं भी कुछ यूट्यूबर बहुत मिसगाइड कर रहे हैं, व्यूज लेने के चक्कर में वीडियो के ऊपर लिख रहे हैं अभी Croatia के वीजा बंद हो चुका है, उसके ऊपर एक ऐसे डरे हुए निशान लगा रहे हैं और पीछे क्वेश्चन मार्क लगा रहे हैं भी अब नेक्स्ट ईयर ही खुलेगा। कुछ तो ऐसे यूट्यूबर हैं जो लिख रहे हैं अभी नेक्स्ट ईयर ही लगेगा, पर ये सब व्यूज के चक्कर में है, सब झूठ बोल रहे हैं, सब आपको गुमराह कर रहे हैं। दोस्तों हर एक वीडियो में सच बोलता हूं मैं, आपको सच गाइड करता हूं, आपको जेन्युइन जो इन्फॉर्मेशन होती है वही बताता हूं। कुछ लोग यही पूछ रहे हैं भी एक दो मंथ हो गए हमारे सबमिशन हुई को, हमारा वीज़ा अभी तक नहीं आया, वीज़ा आएगा नहीं आएगा, क्या हमें रिफ्यूज़ल मिल जाएगी। जिन जिन ने अप्लाई कर दिया है ना उनका एक दो मंथ इसलिए लग रहा है कि एक तो देखो बहुत सारे वीज़ा फाइल उनके पास पेंडिंग पड़ी है ऑलरेडी, Croatia एम्बेसी के पास बहुत ज़्यादा जो फाइल है वो पेंडिंग पड़ी है। ऊपर से Croatia में जो वेकेशन चल रहा है जिस वजह से बहुत सारा स्टाफ उनका छुट्टी पर है, Croatia गया हुआ है, इस वजह से जो वर्क लोड है वो हाफ से कम लोगों पर पड़ चुका है, जिस वजह से ये काफ़ी लेट हो रहे हैं। ये आपको बात समझनी चाहिए। दूसरा मेन कारण है पेपर को अच्छे से चेक करना। कुछ ट्रैवल एजेंट ने फेक परमिट लगा दिए थे, जिस वजह से दोस्तों काफ़ी दिक्कत आई थी। Fake permit, fake accommodation letter लगाने के बाद अब वो एक एक लेटर, एक एक चीज़ को अच्छे से चेक कर रहे हैं, क्योंकि ये अब शेंजन में भी आ चुका है तो अब इनको फॉर्मेलिटी थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ती है, पेपर को अच्छे से चेक करते हैं, इस वजह से भी वीज़ा थोड़ा लेट हो रहा है। पर अब मैं बात करता हूँ भी इसका मतलब ये नहीं है अभी वीज़ा बंद हो चुका है। जैसे बहुत सारे यूट्यूबर मैं देखता हूँ सिर्फ उनका एक ही लालच होता है अभी हमें व्यूज़ मिल जाए, मगर सारी जनता को मिसगाइड कर देते हैं, उनको बता देते हैं अभी वीज़ा तो बंद हो गया, वीज़ा तो बंद हो गया, क्योंकि एक ऐसा थंबनेल बना लेते हैं ना, उसके ऊपर लिख देते हैं वीज़ा बंद हो गया, तो उस पर बहुत सारे लोग क्लिक करके देखते हैं अभी हाँ यार मैंने तो सबमिशन करवानी है या मेरी सबमिशन हुई हुई है, तो कहीं वीज़ा सच में तो नहीं बंद हो गया। तो इस चक्कर में, व्यूज़ के चक्कर में वो फेक इन्फॉर्मेशन देते हैं। पर इसका मतलब ये नहीं है कि वीज़ा बंद हो चुका है या वीज़ा अब नेक्स्ट ईयर ही खुलेगा, ये सब फेक न्यूज़ है, फेक यूट्यूबर हैं।
अगर मैं आपको सच बता दूं भी एक दो मंथ का टाइम लग रहा है दोस्तों, एक दो मंथ के अंदर वीज़ा लगकर आ रहा है। कुछ लोगों का ढाई मंथ तीन मंथ भी हो चुका है, मैं मानता हूँ, पर ये नहीं है भी वीज़ा नहीं लगेगा। अगर आपके जेन्युइन डॉक्यूमेंट लगे हैं, genuine work permit, accommodation letter सब जेन्युइन है, तो आपका वीज़ा सौ परसेंट लगेगा। अगर कहीं ना कहीं आपके ट्रैवल एजेंट ने आपके साथ धोखा किया है, work permit फेक है जो हो रहा है, तो भी टाइम तो देखो उतना ही लगेगा, मगर वीज़ा लगने के चांस जीरो हो जाते हैं। बस आपको ये बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगर आपके पास आपके work permit की फ़ोटो है तो आप मेरे को दिखाकर पूछ सकते हो वो जेन्युइन था या नहीं था, आपको तसल्ली हो जाएगी। अगर आपके जेन्युइन डॉक्यूमेंट थे तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, बेफिक्र हो जाओ, भूल जाओ भी आपने सबमिशन भी करवा रखी है। कुछ टाइम में दस दिन बीस दिन इधर उधर चलता है दोस्तों, आपका वीज़ा लगकर जरूर आ जाएगा। अगर आपको कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरे को मैसेज कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ यार लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।